नमस्कार दोस्तों, हीड्रोवस टेक्नोमेर में आप सब लोगों का स्वागत है मैं जग्दीर शाकुर एक बाद फिर आजिर हूँ आप लोगों के सामने एक और जानकारी के साथ में हbene समीर मोबाइल घ्रीदने जाते हैं तो इसका मेद साथ में थाते हैं की उसका जाधा से जादा मेगा फिसल ना मांनल मांनलना है कि अगर मोबाइल का जाधा मेगा पिक्सल का है तो यह और वी जाधा अच्छी तस्वीर केप्चर आएगा लेकिन मोबाइल की तस्वीरों का क्वालिटी अच्छा होने के लिए उसका एपर्चर का भी बहतर होना जरूरी है तो आए जानने की कोशिश करते हैं दोस्तों कि एपर्चर क्या होता है लेकिन उससे पहले भी यह जानते हैं कि मेगापिक्सल क्या होता है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेगापिक्सल एक मेजरमेंट यूनिट होता है जिससे किसी भी तस्वीर के साइस का पता चलता है हमारे फोन का कैमरा जितना जादा मेगापिक्सल का होगा वह उतनी बड़ी तस्वीर कैप्चर कर सकता है और उसे एक बड़े पेपर पे प्रिंट करने से उसकी क्वैलेटी खराब नहीं होती है लेकिन पिक्चर की क्वैलेटी मेगापिक्सल पे निर्भर नहीं करती है दोस्तों कैमरा के लेंस में जो होल होता है जिसमें से होकर light rays camera के lens सक पहुंचती है उसी hole को aperture कहा जाता है और यह aperture जितना जादा बड़ा होता है आपकी image quality उतनी ही जादा अच्छी होती है दोस्तो हम सभी लोग जानते हैं कि जब भी हम लोग किसी object को capture करते हैं उस object से निकलने वाली light rays को ही camera का lens capture करता है यही कारणे कि हम लोग अंदेर में photo capture नहीं कर पाते हैं और उसी object से अगर बहुत जादा light निकलती है तो भी हम एक अच्छा photo capture नहीं कर पाते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि एक अच्छा photo capture करने के लिए एक balance light का होना बहुत जरूरी है अब जब यह confirm हो ही गया है कि जादा बड़ा aperture होने से ही बड़िया तस्वीर आएगी तो अब प्रश्म यह है कि आप कैसे जाने की किस mobile का camera या digital camera का aperture छोटा है या फिर बड़ा है तो इसके लिए बस यह जान लीजिए कि जिस aperture की size value छोटी होगी उससे जादा light आएगी जैसे कि किसी mobile camera का aperture है f upon 2.2 और किसी दूसरे mobile phone का camera का aperture है f upon 1.8 तो f 1.8 aperture वाला camera की तस्वीर f 2.2 वाले camera की तस्वीर से अच्छी होगी यानि कि छोटा aperture वाला number तो जादा light यह थोड़ा सा confusion जरूर है लेकिन इसे याद रखना कोई मुश्किल काम नहीं है तो यदि आपके phone का aperture बढ़ा है तो वो जादा light आपके lens तब पहुंचाएगा जिससे तस्वीर bright आईगी camera के aperture के बढ़ा होने पर तस्वीर की quality जादा बढ़ी आती है aperture के बढ़ा होने से तस्वीर के color जादा bright दिखते है aperture के बढ़ा होने पर object को focus करके background को blur किया जासे है जिससे object बहुत थी बहतरी दिखाई देता है आप लोगों ने ऐसी fix देखी होंगी जिसमें object पर focus होता है और उसका background blur होता है ये भी aperture का ही कमाल है जिस भी phone का जितना बड़ा aperture होगा वह उतना ही बढ़िया से fix point को focus कर लेता है और image को बहुत ही बहतरीन तरीके से capture कर लेता है और उसका background blur हो जाता है और यदि आपका aperture बहुत ही कम है तो इससे लिया गया image का object और background दोनों एक साथ ही focus रहते हैं जैसा कि इस photo में दिखाया गया है तो इसका मतलब यह हुआ कि aperture के base पर ही आप दो device की आपस में तूलना कर सकते हैं या फिर एक mobile phone या DSLR के camera quality में comparison कर सकते हैं तो दोस्तों अब तो आप लोग समझी गए होंगे कि सिर्फ megapixel के आदार पर आप किसी camera को बढ़िया या गटिया नहीं कह सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही ऐसी इन वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब तीजिए इल्क रोवर्स टेक्नोमेंड जै ही जै भारत